हल्दी, हमारी रसोई की जान, बहुत सारे भारती व्यंजनु का स्वाध अधूरा इस हल्दी के बिना, हल्दी नहीं तो लगता है कुछ भी नहीं, धेर सारे गुडों से भरी हुई ये हल्दी, हम सबकी किचन में मिलेगी, मेरी आपकी सबके किचन में, धेर सारी आपकी सुन आपकी आंतरिक सुन्दर्ता यानि कि आपकी हेल्थ को बनाये रखने में इस हल्दी का महत्वपूर योगदान। अभी से नहीं सदियों से हल्दी के गुड़ों को हम लोग जानते भी हैं और आजमाते भी हैं। पर आज मैं आपसे कहने आई हूँ कि इस हल्दी को आप जितन करते हैं आके नमस्कार चुगाडवेष्टी पर आप सभी का एक एक बार फिर से धेर सारा सौगत इस खुबसूरत हल्दी के साथ और इस हल्दी से याद आया आज वसंत पंचमी है तो आप सभी लोग को वसंत पंचमी की धेर सारी शुप कामनाय इस शुप हल्दी के साथ इस से शुप कामनाय और क्या हो सकती है हर शुप काम में हल्दी का इस्तेमाल होता है पर आज मैं कहती हूँ हल्दी पाउडर को जितना कम से कम इस्तेमाल करेंगे और ये हल्दी आप जितनी ज़्यादा से ज़्यादा इस्तेमाल करेंगे आप उतने ही फायदे में रहेंगे ये देखिए मेरा हल्दी का डिबा अक्टूबर से लेकि इस डिबे में कोई भी हल्दी नहीं भरी गई है क्योंकि मैं ये वाली हल्दी इस्तेमाल करती हूँ लगातार चार महीने से अफी तक यही हल्दी इस्तेमाल हो रही क्योंकि दिवाली के पहले सी मार्केट में आनी शुरू हो जाती है तो आप पूरे साल में कम से कम कम से कम पूरे के पूरे छे महीने इस ताजी हल्डी का लुफ्त उठा सकते हैं आप चाहें तो पूरे साल लुफ्त उठा सकते हैं इस हल्डी का अभी तो फिलाल बहुत मात्रा में आ रही है और बहुत सारे लोग अपने गमले में भी उगाते हैं 10-10-15-15 किलो हल्दी हारवेश्ट भी करते हैं तो इस हल्दी को इस्तेमाल करिए और इसके धेर सारे फायदों को लीजिए जो कहीं न कहीं हम लोग मिस कर देते हैं अपने हल्दी पाउडर में इस्तिमाल करने का तरीका बहत आसान जैसे हम लोग अधरक छिलते हैं अधरक छिलिए ग्रेटर में ग्रेट कर लिजिए और सबजी में आप मसाला भून रहे इस हल्दी को डालिए बुहन जाएगी आपको दाल पकानी है दाल में ये डालिए बढ़ी आसी आपकी हल्दी वाली दाल तयार आप चाहें तो इसको मिक्सी में पीस पी सकते हैं पर कोई जुरूरत नहीं है इस तरह से ग्रेट करिए और इस्तेमाल करिए अब यहां पर तो इस तरह से ग्रेट करके फ्रिज में रख सकते हैं हपतों तक आपकी हल्दी खराब नहीं होगी यह देखिए मेरे हाथ पीले पीले आपको दिख रहे होगे ना पर अपने स्वाथ के लिए अपनी सेहत के लिए और इस हल्दी के शुद्धता पाने के लिए इतना तो प् जाएगा गुड़ों में कोई कमी नहीं आएगी तो बस आप से यही कहने आई थी इस ताजी हल्दी को इस्तेमाल करिए आप चाहें तो पूरे सालों साल इस ताजी हल्दी को इंजॉय कर सकते हैं वीडियो अच्छा लगो तो लाइक भी करिए और सभी अपनों की सेहत के ल इस फिर सी थेसे सालों आई आएगा श्या बाऊगा दो आजू है वीं इस warfare बरा फ। उज हैं पूरे